सभी दर्शकों को जय श्री कृष्णा, नमस्कार, प्रणाम। अक्षय तृतीया में विशिष्ट आजमाया हुआ उपाय कैसे करें और जाने इसका महत्व विशेष रूप से। 10 तारीख मई का महीना, शुक्रवार, महालक्ष्मी का विशेष रूप से दिन माना जाता है। इस दिन अक्षय तृतीया का प्रारंभ होता है और इस दिन चौबीस तारीख दस तारीख को 2024 में यदि आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित ही जीवन पर्यंत, वर्ष पर्यंत लगातार आपको धन लक्ष्मी की कमी नहीं रहेगी। क्या है पहले जानते हैं रहस्य। दरअसल अक्षय तृतीया का महत्व भविष्य पुराण में वर्णित है। धर्मात्मा नामक एक बहुत अच्छा एक बनिया था। धर्मपरायण और सत्यवादी होने के कारण वो दयालु भी बड़ा था, लेकिन निर्धन था, क्योंकि सच बोलता था, इसलिए सदैव परेशान भी रहता था, चिंतित रहा करता था। और एक काम वो जरूर करता था, अक्षय तृतीया में गंगा के तट पर वह सत्तू, चावल, चीनी, फल, वस्त्र आदि से पूजा करके वहां से वापस आकर अपने घर में ब्राह्मणों को दान अवश्य ही देता था, जिसके कारण परेशानियां तो चलो नहीं खत्म हुई। जब उसका देहांत हुआ तो वो विशिष्ट रूप से एक सुंदर कुशावती नगरी में जन्म लेता है। संपन्न क्षत्रिय परिवार में उसका जन्म होता है। अक्षय तृतीया पर किए गए शुभ कर्मों के प्रभाव से वो बड़ा रूपवान, धर्मपरायण एवं परोपकारी राजा बना। उसने अपने राज्य काल में भी ब्राह्मणों को अन्न, भूमि, गाय, सोना, चांदी, जमीन इत्यादि खूब दिया। उसको अपने पूर्व जन्म के किए गए सत्कर्मों का फल अक्षय फल के रूप में मिला और वह मोक्ष का भागी भी बना। इसलिए इसमें जो कर्म किए जाते हैं वो कभी क्षय नहीं होते। महिमा क्या है अक्षय तृतीया की, इसके बारे में जान लेते हैं। इसी दिन सतयुग की, त्रेता युग की शुरुआत हुई। सृष्टि के रचयिता श्री ब्रह्मा जी के सुपुत्र अक्षय कुमार का वर्णित है जन्म हुआ। महर्षि परशुराम जी का इसी दिन जन्मोत्सव मनाया जाता है, जयंती मनाई जाती है। मां अन्नपूर्णा का अवतरण हुआ। मां भगवती भागीरथी गंगा का भी अवतरण हुआ। इसी दिन धन के देवता कुबेर जी को कुबेर भंडारी बनाया गया। भगवान श्री कृष्ण के बचपन के सखा सुदामा जी को वहां जाकर के सुदामा जी की तंदुल भगवान श्री कृष्ण ने द्वारिका में जब ग्रहण किए तो सुदामा को अक्षय धन की प्राप्ति हुई। महाभारत काल में जब दुर्योधन द्रौपदी की साड़ी खिंचवाने के लिए प्रयास करता है, चीर हरण करवाता है, उस समय दुशासन ने चीर खींचते खींचते थकान फील की, खींच नहीं पाया, वह साड़ी कभी कम नहीं पड़ी। कहते हैं उस दिन भी अक्षय तृतीया के पुण्य का फल द्रौपदी को प्राप्त हुआ। और इसी दिन चारों धाम की यात्राओं में बद्रीनाथ धाम के पट खुलते हैं और भगवान के दर्शन बहुत सारे भक्त करते हैं लाखों की संख्या में। वृंदावन में जाएं अगर आप तो बांके बिहारी लाल जी इस दिन चरण दर्शन देते हैं। साल में एक बार उनको मंदिर परिसर से बाहर विशिष्ट रूप से दर्शन के लिए पधराया जाता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आपको दी और अब उपाय के बारे में आपके साथ चर्चा करते हैं। करना क्या है, पीतल का लोटा ले लीजिए, उसमें शुद्ध करके गंगा जल इत्यादि रख के आम्र पल्लो या पंच पल्लो, आम का पल्लो हो तो बड़ा अच्छा है, पंच पल्लो नहीं मिल पाता तो उसके बाद उसमें पंचरत्न इत्यादि भर करके कलश पूजा करके नारियल ऊपर रख के लाल वस्त्र से ढक के एक चौकी पर रख दें, लाल वस्त्र बिछा करके। उसके बाद एक विशिष्ट उपाय जो अब आपको करना है, चौमुखी दिया जलाएं, बनाएं, आटे का बना लें चाहे मिट्टी का ले लें, चौमुखी दीपक जलाना है, घी का ही जलाना है। एक कटोरी में, पीतल की कटोरी में या मिट्टी की कटोरी में पीली सरसों भर के उसी के ऊपर दीपक रख के चौमुखी दीपक जलाना है। लक्ष्मी गायत्री का पाठ जाप कमल गट्टे की माला से करना है, जितना कर पाए आप, एक माला, पांच माला, ग्यारह माला, इक्कीस माला जाप करें। दीपक जलते रहना है, बुझने ना पाए। कोशिश करें कि जितनी देर जल सके, चौबीस घंटे भी जल सके दीपक, तो उसे जलाएं। अगले दिन जब दीपक शांत हो गया हो तो सबसे पहले पंच पल्लव, जो आम पल्लव है लोटे में से, वो निकाल के अपने घर में छिट्टे दे दें सब जगह जल से, और थोड़ी सी सरसों के छिट्टे दे दें, पीली वाली सरसों के।
उसके बाद जो उसमें पंचरत्न इत्यादि आप पहले रख चुके होंगे, संभवतः मैंने बताया है पंचरत्न, यदि नहीं बताया तो सुन लीजिए। पंचरत्न पंसारी की दुकान से उपलब्ध हो जाते हैं। पंचरत्न भी उस दिन कलश में रखना है। अगले दिन उस पंचरत्न को थोड़ी सरसों के साथ कुछ 101 रुपया, 111 रुपये, 21 रुपये, कोशिश करें सिक्के हों तो ज़्यादा अच्छा है, दस दस के सिक्के मिल जाते हैं। उनको लाल कपड़े में, साथ में सरसों, साथ में वो पंचरत्न लपेट के रख लें और जहां आप व्यापार स्थल पर बैठते हैं खजाने में रख दें या अपने घर में रख दें। इस उपाय के करने से बहुत लोगों को लाभ प्राप्त हो चुका है, इसलिए आपको बताया है। यदि आपको समझ में आ गया तो ठीक, नहीं दोबारा दोबारा से इसको रिपीट करके सुन लीजिएगा। तो उपाय करने के बाद आपको इसका प्रतिफल मिलेगा। रही बात मंत्र की, मंत्र आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ बोलूंगा नहीं। दो मंत्र लिखा दूंगा, एक छोटा एक बड़ा। लक्ष्मी गायत्री बड़ा है, सूक्ष्म मंत्र छोटा है। मंत्र जपने के लिए माला कमल गट्टे की हो तो ज्यादा अच्छा है, नहीं तुलसी की माला सर्वसिद्ध है, रुद्राक्ष की भी चल सकती है, अथवा इलायचियों पर आप गिनती कर सकते हैं मंत्र का। इसके साथ ही आपको यह पूरा उपाय करने के बाद हमें कमेंट करना है, क्या आपको ये प्रतिफल देने वाला उपाय चमत्कार दिखा रहा है, और आपने अगर किया ये उपाय सत्य मानिए तो आपको चमत्कारिक रूप से इसका प्रतिफल अवश्य ही मिलेगा। इसी के साथ लेते हैं विदा इस वीडियो में। पुनः किसी विषय पर आपके साथ चर्चा ज्योतिष में करेंगे। तब तक नमस्कार, जय श्री कृष्ण, प्रणाम।